नमस्कार तर्दा स्वागत्छा, Computer Architecture को नया Lecture विडियो मा आजोको Topic रहेको सा Input-Output Configuration लेक्चर विडियो स्टार्ट गरनू वन्दा हो गाड़ी, यदी यो चैनल लेता पाई अरले सास्क्राइब गरनू बाको चाहे ना वहने, धन प्लीज सास्क्राइब दिस चैनल, अब लागों आजोको Topic रहेको कुनाई पनी Computer यूजफुल होन्नो को लागी तेसले, External Environments अंगा Communicate गरनू परने होंचा, त्यो बानेको, त्यो Computer System ले, यूजर बाट इन्पुट लीने, रत्यस मा सटेन प्रोसेस करी साके पसी, Output लाए, यूजर मा दिनू परने होंचा रत्यस का लागी Computer System मा, generally, Input Output Devices अरू राहेको होंचा So, आजब यूजर टोपिक मा, आपने, त्यो, Input Output Devices अरू, त्यो, Computer System मा, कासरी Configur गरेर राहेको होंचा रत्यी, Input Output Devices अरू बाट, त्यो, Computer System मा, कासरी Data Transfer उंशा वनर, त्यो, Study गरने हों अब यो फिगर मा अम्रो different input-output devices अरू, computer system मा configure गरे रहे को उन्छा बनार, देखाँनों कोजिये गोशा, जसमा अमले input-output terminal मा द्योटा devices अरू लेएगा साँ, अरूटा printer as output, तेस्टे, keyboard as input device, तेस्टे, द्योटा registers अरू, अमले लेएगा साँ, OUTR register, अनि INPR register, जुन 8 bit को उन तेस्टे, द्योटा flip-flops अरू, जसको बेसिस मा, computer ले, ट्रांसफर गरनी की नगरनी वनने, decision लेने गर सा, FGO रर, FGI, जुन 1 bit को उने गर सा, तेस्टे, अमले, data transfer गर दाखेरी, keyboard बटा पठाँ दाखेरी, accumulator मा राखनो परनी उन्छा, तेस्टे, output को लागी, चाहिने data वन ना, आखकुमुलेटर मा उने बाखोले, सो यहां फोटा accumulator रोजिस्टर पनी यूज़ गरियेको सा, similarly, यो प्रिंटर बानेको, सीरियल फैसन मा काम गरि राहा को हों सा, तेस्टे, यो जुन आउटपुट रोजिस्टर यो पारलली काम गरियेको उन्सा, तेस्टे, INPR को लागी यहां चां यहोडा इंटरफेस राहे को सर रिसीवर इंटरफेस प्रिंटर रो ऊ-U-T-R को बीच मा तेस्टाइ ट्रांस्मिटर इंटरफेस आई-N-P-R कीवोड को बीच मा अब सुरू में आयरों इंपुट डिवाइसेज बाड़ एकुमुलेटर मा कसरी डेटा ट्रांस्पर होँचा अब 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 कोने यूजर ले कीवोड मा एवनने बटन प्रेस गोरे होँचा तेसको प्रस्पन्दिंग 8-bit को अल्फानुमेरिक कोड जुन छा ट्रांस्मिटर इंटर्फेस हुदे सीरियल ली INPR रजिस्टर मा ट्रांस्पर हुने गर्शा रा तेस्पशी यो जुन FGI को वैल्यू छा तेसलाई 1 जब सम्मा अब यो FGI को वैल्यू वान छा तब सम्मा यहां आव क्योड मा जुनसुके बटन प्रेस गरे पनी नया इंफोर्मेशन अरू यहां INPR रजिस्टर मा आऊना पाऊँदाए ना यहां INPR मा नया इंफोर्मेशन आऊने वनेगो जब इसको वैल्यू यह FGI को वैल्यू वैल्यू खी वैल्य वैल्यू हिए जरो उआ घज स्टाव मा अट्रेशन आऊना पाऊँभा नेक्स्ट इसप्स ही CPU ले यह FGI को वैल्यू आए ठहसा अब थी वञ्यूовые यह साबने इसले की गर्नी गर्षा, CPU गर्नी गर्षा नहीं, INPR रजिस्टर बाड़, data accumulator मा parallelly transfer गर्षा, यो FGI को value फेरी clear गर्षा, that means 0 बना उसा, so that our user बाड़ा, input let's say B ऐ प्रेश गर्षा, इसको corresponding alphanumeric code, same है बाड़ा, INPR उानए बाड़ा, and अबाड़ा, फिर पर्मوقाड़ा घर्नाओ, and finally accumulator μα आड़ कोई अड़्ऽ, यो ता पाड़ा, input device बाड़ा कोसरी A Cमा आड़ा, data ट्रांस्फर उन्सा वन्सा अब नेक्स्ट एरों यो accumulator बढ़ कसरी output devices अरुमा डेटा ट्रांस्फर उन्सा वन्सा वन्सा अब इसका लागी शुरुमा FGO को value 1 उन्सा रो computer ले यो FGO को value read गर्सा यदि 1 बेटियो ने accumulator मा बायको content OUTR मा परलल्ली ट्रांस्फर गर्नी गर्सा रत्यस्पषी जुन यो FGO को value यह लाए clear गर्सा यह जरो बनाऊसा so that यो FGO को value 0 हुंजल सम्मा एक्कुमुलेटर बढ़ नया content OUTR मा ट्रांस्फर मोदाइना रत्यस्पषी यो printer ले OUTR रजिस्टर बढ़ one by one information अरू print गर्णो को लागी receive गरी राहे गोंसा रप्रिंटर ले सब इन्फोर्मेशन प्रिंट गरी सके पसी यो FGO को value लाए फेरी set गर्ने गरिंसा that means one बनाई इंसा रफ़र यह cycle repeat गर्सा अब यह माठी के कुराला है आमले यो flow chart मा देखा को साँ अब शुरू मा इंपुट बटा AC मा डेटा ट्रांसफर मोदाहेरी के उन्छा अन्दाहेरी first FGI को value के उन्छा 0 set गर्ने गरिंसा हम्रो CPU ले आफनो काम नर्मल काम गरी राहेको बन्छा certain time पसी आयारा के गर्षा FGI को value चेक गर्षा यदि FGI को value 0 अने CPU लेके बुच्छा INPR रजिस्टर मा कुने नया information इंपुट को लागी आको छाइना बन्छा आफनो नर्मल काम गर्षा रा certain time पसी आयारा अज FGI को value चेक गर्षा अब यदि 9 वाने को FGI को value 1 अब की उन्छा INPR को value की उन्छा अब आकोमुलेटर मा ट्रांसपर उन्छा अब फॉर्दर मोर क्यारेक्टर्स अरू इंपुट गर्णू पर्नेशा वाने अज उल्ले सेम की गर्नी गर्षा यह प्रोसेस रीपीट गर्नी गर्षा सो यो तो बायो इंपुट को लागी अब तेस्थे सो यो इस्टेप मा डेटा लागे मा ट्रांसपर गरीगास अघ्कुमुलेटर मा रां CPU अब गवायरा क्या को वैल्यवी चेक कर्षा ता FGO को वैल्यू चेक कर्षा यही FGO को वैल्यू वान भानी CPU ले केगर्षा अठकुमुलेटर मा जो नामले, आउट्पुट डिवाइस मा पढ़ाँ परनी डेटा सा, तिलाए OU-T-R रजिस्टर मा ट्रांस्फर गर सा, अनि तेस्पासी, आउट्पुट डिवाइस ले यो OU-T-R रजिस्टर बाढ़ा, वन बाई वन इन्फरमेशन लिएर, आफनो काम सपचाई सके पासी, बल्ला, FGO को वैल्यू क्लियर गरींच, दाट मेंज, 0 बाणाईँच, तेस्टे मोर डेटा आरो, वा क्यारेक्टर लाई, आउट्पुट डिवाइस मा पढ़ाँ परनी सा वनी, यही प्रोसेस, फॉलो गरनी बाढ़ाकोले, यहांसे रिटर्न गरेगो सा, अब यो केस्मा, FGO को वैल्यू, 0 बाईँच, तेले के इंडिकेट गर सा वनना है, प्रिंटर ले पुरानों इंफोर्मेशन स्टिल प्रिंट गरी राहे को सा, सो त्यों बीजी बाढ़ाको होना ले, CPU ले, नेक्स्ट और को इंफोर्मेशन पढ़ाँनों को लागी, यह FGO को वैल्यू, 1 हु प्रिंटर गराम का इंस्ट्रक्शन अरू, 1 by 1 एक्जीक्यूट गरी राहे को वन्छा, रो शोटेन इंटरबल मा गरा उल्ले, इंपुट वा आउटपुट को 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 ने डेटा आको छागी छाईना बना, रो चेक गरना को लागी, यह FGI और FGO को वैल्यू, रीपीटेटली चेक गरी राहे को वन्छा, अब येसको बेसिसमा उल्ले क्ये गर्शाता वन्ना हेरी, कॉंडिशन मीट बाको छाऊ वाने, डेटा ट्रांसफर गर्शा, अब मीट बाको छाईना वाने, उल्ले फ़र्दर आफनो प्रुरानाई प्रोग्राम एक्जीकूट गरना थाल्शा, आएँ सṂतना प्रोगोर मा है आएँ सो ये चेक गरने गर्शा, इसतु आप को जुन इटा टांसफर गरने टक्निक दुन जूल्सा अब Note 10, अब ऄ कंपुटर्गलर इंटर्वल मा है एँ छजु चेक गरी राक्षा, तिसको बेसिसमा इटा टांसफर गर्शा, इसतु विर्सिनों ओला, धन्यवाद.